हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज की इस क्लास में हम मैथ्स एक्सरसाइज 6.4 का क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। ये क्वेश्चन भी ट्रायंगल की उसी प्रॉपर्टी पर आधारित है जिसके अनुसार हम कहते हैं कि एक ट्रायंगल की दो साइड की लंबाई को अगर हम जोड़ दें तो वह जोड़ तीसरे साइड की लंबाई से बड़ा होगा। The sum of the lengths of two sides of a triangle is greater than the length of third side. तो अभी क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 6 कहता है lengths of two sides of a triangle are 12 centimetre and 15 centimetre. एक ट्रायंगल की दो साइड्स हैं, एक 15 सेंटीमीटर लंबी है, दूसरी 12 सेंटीमीटर लंबी है। Between what two measures should the length of the third side fall? तीसरी जो साइड है उसकी लंबाई क्या होगी? अर्थात हमने दो मेजर्स बताने हैं जिसके बीच में वो लेंथ आएगी, मतलब कम से कम कितनी लंबाई होगी तीसरी साइड की और मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी होगी। तो अभी अगर हम तीसरी साइड को कहें कि उसकी लंबाई है x, तो जो हमने प्रॉपर्टी के बारे में अभी बात की थी उसके अनुसार 15 प्लस एक्स जो है वो ग्रेटर होगा देन 12, इन दोनों की लंबाई इससे बड़ी होगी। 15 plus 12 should be greater than x, इन दो साइड की लंबाई इससे बड़ी होगी, and 12 plus x is greater than 15। ठीक है, तो अभी हमने वो लंबाई ढूंढनी है जिससे ये तीनों स्टेटमेंट्स ट्रू हों। ठीक है, तो हम पहले स्टेटमेंट हम सेकंड को लेते हैं। दिस स्टेटमेंट नंबर सेकंड, ये फर्स्ट है, ये थर्ड है। 15 प्लस 12 should be greater than x, मतलब x की जो वैल्यू है वो वैल्यू होनी चाहिए जो इससे छोटी हो। इसका क्या मतलब है? 15 बारह सत्ताईस, सत्ताईस से छोटी होनी चाहिए x की लंबाई। 27 भी होगा तभी भी ट्रायंगल नहीं बनेगी। तो जो इसकी मैक्सिमम लंबाई होगी साइड की, मैक्सिमम लेंथ जो होगी लेस देन 27 सेंटीमीटर।
अगर x की वैल्यू 27 से कम होगी तभी ये स्टेटमेंट ट्रू होगी। क्या स्टेटमेंट है? 15 प्लस बारह इज ग्रेटर देन x। तो इस साइड की लंबाई 27 सेंटीमीटर भी नहीं हो सकती, 27 से छोटी होगी। अगर 27 हो जाएगा तो ये बनेगा 15 प्लस बारह is equal to x is equal to 27, तो वैलिड नहीं होगी। ये तो मैक्सिमम हो गया। मिनिमम कैसे ढूंढेंगे? मिनिमम ढूंढेंगे हम यहां से 12 plus x is greater than 15। तो अगर हम 12 को राइट साइड पे ले जाएं इस एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में, x will be 15 minus 12। जब इसको राइट साइड पे ले जाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा। So x should be greater than 3। अभी देखिए अगर x की वैल्यू 3 हो तो 12 प्लस 3 15 हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएंगे, बराबर नहीं होना चाहिए। ये साइड का जोड़ इससे बड़ा होना चाहिए, वो तभी होगा जब x की वैल्यू 3 से अधिक होगी। तो मिनिमम जो है, मिनिमम लेंथ क्या होगी? मोर देन 3 सेंटीमीटर। तो x की लंबाई अगर 3 सेंटीमीटर से अधिक होगी तो इस जोड़ में वो 15 से बड़ा हो जाएगा। तो therefore the, the length of the side of third, length of third side should lie, should be between 3 centimeters and 27. इसके बीच में होगा, 3 से बड़ा और 27 से छोटा, इसके बीच में होगा, बिटवीन 3 और 27 के बीच में होगा। तो ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, इन दोनों का जोड़ 27 है, ये इससे बड़ा होना चाहिए, तो 27 से ज़्यादा लंबाई नहीं हो सकती, और इन दोनों का जोड़ इससे बड़ा होना चाहिए, तो x कम से कम 3 से ज़्यादा होना चाहिए, 3 से ज़्यादा होगा तभी इनका जोड़ 15 से ज़्यादा होगा। तो लाइन 3 से बड़ा और 27 से छोटा। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है इसे आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.